हेलो बच्चों, कल हमने व्याकरण का टॉपिक लिया था संज्ञा। ये संज्ञा थोड़ा सा दोबारा बता देती हूँ मैं। संज्ञा किसे कहते हैं? किसी भी वस्तु का, किसी भी प्राणी का, किसी भी व्यक्ति का, ठीक है, और किसी भी स्थान का या किसी भी भाव का नाम जो है संज्ञा है। तो संज्ञा का एक सीधा सीधा अर्थ है नाम, किसी भी चीज़ का नाम संज्ञा है, ठीक है। और संज्ञा के हमने तीन भेद किए हैं, इसकी परिभाषा हमने लिखी थी, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। फिर हमने लिया संज्ञा के भेद। पहला भेद हमने लिया था व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा जातिवाचक संज्ञा और तीसरा भाववाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा किसी व्यक्ति विशेष के लिए, किसी प्राणी विशेष के लिए या किसी भी चीज़ के लिए, किसी भी वस्तु विशेष के लिए, किसी भी स्थान विशेष के लिए जो हम नाम इस्तेमाल करते हैं, जो नाम किसी को दिया गया है, वो जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा में आता है। जैसे अभी इसमें एग्जाम्पल में हमने देखा था नेहरू जी, गोदान, ये किसी गोदान किसी वस्तु का नाम है, बुक का नाम है, किताब का नाम है, और नेहरू जी किसी व्यक्ति का नाम है, किसी व्यक्ति विशेष का नाम है, दिल्ली किसी स्थान विशेष का नाम है। तो इस तरह किसी विशेष स्थान, विशेष व्यक्ति या विशेष प्राणी के नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। दूसरा है जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा होती है जो किसी वस्तु की पूरी जाति का बोध कराए, जैसे किताब, किताब हम सभी किताबों को किताब कहते हैं, लेकिन अगर हम कहें कि गोदान, गोदान क्या है? एक उपन्यास है, एक स्पेशल किताब है, एक विशेष किताब है, तो वो जो है क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा। इसी तरह प्राणियों के नाम, स्थानों के नाम और वस्तुओं के नाम जो पूरी उनकी जाति का बोध कराए वो क्या होते हैं? जातिवाचक संज्ञा होती है। तीसरा हमने बताया था भाववाचक संज्ञा, जो किसी भी व्यक्ति के गुण, दोष, भाव, स्वभाव, अवस्था आदि के बारे में हमें बताए वो क्या होता है? भाववाचक संज्ञा होती है। यहाँ तक हमने कल पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे भाववाचक संज्ञाओं की रचना। देखो, भाववाचक संज्ञाएं मूल रूप से दो प्रकार की होती हैं। भाववाचक संज्ञाएं जो हैं दो प्रकार की होती है। पहला होता है मूल और दूसरा व्युत्पन्न। मूल कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो अपने आप में ही भाववाचक संज्ञाएं हैं, मूल रूप से ही वो भाववाचक संज्ञाएं हैं, जैसे जन्म, मृत्यु, कृपा, ठीक है, बुराई, अच्छाई, ये सब चीज़ें क्या हैं? ये मूल शब्द ही जो है भाववाचक संज्ञाएं हैं। दूसरा होता है व्युत्पन्न। व्युत्पन्न जो भाववाचक संज्ञाएं होती हैं उनमें क्या होता है कि जो शब्द दिए हुए होते हैं उसमें हम प्रत्यय लगा करके, प्रत्यय आपको पता है किसी भी शब्द के बाद में लास्ट में लग करके जो उस शब्द के अर्थ को बदल दे वो प्रत्यय होते हैं। तो प्रत्यय लगा करके हम जो है भाववाचक संज्ञाएं बनाते हैं। तो ये प्रत्यय हम किन के पीछे लगाते हैं? जातिवाचक संज्ञा के पीछे, विशेषण के पीछे, क्रिया के बाद या अव्ययों के बाद लगा करके भाववाचक संज्ञाएं बनाई जाती है। अब हम इनके कुछ उदाहरण देखेंगे। जैसा पहला है जातिवाचक संज्ञा से। अब देखो जातिवाचक संज्ञा मैंने बताया मित्र, मित्र जातिवाचक संज्ञा है, तो इसमें हम क्या करेंगे? ता प्रत्यय लगाएंगे और ये कौन सी भाववाचक संज्ञा में क्या बन जाएगा? ये मित्रता। इसी तरह पुरुष है, पुरुष से क्या बन जाएगा? पुरुषत्व।
उसके बाद भक्त से भक्ति, ठीक है? और लड़का लड़कपन लड़कपन, पंडित पांडित्य, और गुरु गुरुता भी हो सकता है और गुरुत्व भी हो सकता है, ठीक है? ये देखो, ये कुछ जातिवाचक संज्ञाएं थी। देखो, ये जातिवाचक है लड़का, सभी लड़कों के लिए हम लड़का ही इस्तेमाल करते हैं, तो ये लड़कों की पूरी जाति के बारे में बताता है, पूरे समूह के बारे में बताता है। इसी तरह पंडित है, गुरु है, ये सब जातिवाचक संज्ञाएं हैं। इनके पीछे हमने प्रत्यय लगाकर भाववाचक संज्ञाएं बनाई है। तो जातिवाचक संज्ञाएं मित्र है, इसी तरह शत्रु का शत्रुता हो जाएगा, बच उसका बच्चा का बचपन हो जाएगा, लड़का का लड़कपन हो गया, ठीक है। अब कुछ सर्वनाम शब्दों से हम जो है भाववाचक संज्ञाएं बनाएंगे। जैसे अहम, अहम से बनेगा अहंकार, अहंकार। अपना से अपनत्व या अपनापन, अपनत्व या अपनापन, ठीक है। स्व से स्वत्व हो सकता है, ठीक है। और सर्व से सर्वस्व, निजता, आप से आपा, ठीक है। इसी तरह विशेषण, अब विशेषण से बनाएंगे। विशेषण आपको पता है, जो संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताता हो उसे हम विशेषण कहते हैं। तो ये कुछ विशेषण है। देखो आलसी, आलसी जो है विशेषण।